EPFO का बड़ा फैसला, आधार को अपडेट करेक्शन की डॉक्यूमेंट लिस्ट से हटाया, डूबी के लिए नहीं माना जाएगा प्रूफ। श्रम मंत्रालय के ऑटोनॉमस बॉडी EPFO ने आधार रिमूवल को लेकर सर्कुलर जारी किया है। ये सर्कुलर 16 जनवरी को जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि अगर कोई अकाउंट होल्डर अपनी डेट ऑफ बर्थ को अपडेट या मॉडिफाई करना चाहता है तो उसके लिए आधार अब एक मान्य डॉक्यूमेंट नहीं होगा। EPFO लेटेस्ट अपडेट, कर्मचारी भविष्य संगठन EPFO ने बड़ा फैसला किया है। अब Provident Fund अकाउंट में करेक्शन के लिए आधार कार्ड की जरूरत नहीं होगी। हालांकि ये अपडेट सिर्फ डेट ऑफ बर्थ के मामले में किया गया है। EPFO के मुताबिक डेट ऑफ बर्थ को अपडेट या करेक्ट करने के लिए आधार कार्ड आधार कार्ड का इस्तेमाल अब खत्म कर दिया गया है। EPFO EPFO ने इसे मान्य दस्तावेज की लिस्ट से बाहर कर दिया है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन ने इसे लेकर एक सर्कुलर भी जारी किया है। EPFO के सर्कुलर में क्या है? श्रम मंत्रालय के ऑटोनॉमस बॉडी EPFO ने आधार रिमूवल को लेकर सर्कुलर जारी किया है। ये सर्कुलर 16 जनवरी को जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि अगर कोई अकाउंट होल्डर अपनी डेट ऑफ बर्थ को अपडेट या मॉडिफाई करना चाहता है तो उसके लिए आधार अब एक मान्य डॉक्यूमेंट नहीं होगा। इसके इस्तेमाल की बाध्यता को खत्म कर दिया गया है। यूआईडीएआई यूआईडीएआई से एक लेटर जारी हुआ है जिसमें कहा गया है कि डेट ऑफ बर्थ में बदलाव के लिए आधार मान्य नहीं होगा, इसे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट से हटा दिया जाए। इसके बाद EPFO ने आधार को लिस्ट से हटाने का फैसला लिया। कौन से डॉक्यूमेंट्स हो जाएगा काम? EPFO के मुताबिक जन्म प्रमाण पत्र, बर्थ सर्टिफिकेट की मदद से आप डेट ऑफ बर्थ में अपडेट या करेक्शन कर सकेंगे। साथ ही किसी सरकारी बोर्ड या यूनिवर्सिटी की marksheet, school leaving certificate, school transfer certificate को भी इस लिस्ट में रखा गया है। इन सभी डॉक्यूमेंट्स में नाम और डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। इसके अलावा सिविल सर्जन की तरफ से जारी medical certificate, passport, PAN number, सरकारी पेंशन एवं मेडिक्लेम सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी अपडेट करेक्शन के लिए मान्य होंगे। आधार का इस्तेमाल कहाँ और कैसे होगा?
यूआईडीएआई ने स्पष्ट किया है कि आधार कार्ड को आइडेंटिटी प्रूफ, पहचान पत्र और एड्रेस प्रूफ के तौर पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए, लेकिन इसका इस्तेमाल जन्म प्रमाण पत्र के तौर पर वैध नहीं है। आधार 12 अंकों का यूनिक पहचान पत्र है। आधार देश में आपकी पहचान और स्थायी निवास के सबूत के तौर पर मान्य है। हालांकि आधार में डेट ऑफ बर्थ होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल जन्म प्रमाण पत्र के तौर पर किया जा रहा है, लेकिन ये मान्य नहीं है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने भी सुनाया था फैसला। हाल ही में बॉम्बे हाई कोर्ट ने महाराष्ट्र बनाम यूआईडीएआई एवं अन्य केस में भी कहा था कि आधार नंबर को पहचान पत्र के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, न कि जन्म प्रमाण पत्र की तरह। इसके बाद यूआईडीएआई ने सर्कुलर जारी कर इस पर सफाई दी थी।